आप सभी एकदम मस्त स्वस्त और मज़े में होगे हम भी एकदम मस्त स्वस्त और मज़े में है तो अभी यहाँ पे सुबे भगवान की पुर्ण पुजा करने के बाद सुबे का जो नास्ता है वो में बना रही हूँ और आज सुबे के नास्ते में में बना रही हूँ मेथी का जो थेपला बोलते है वो और अभी सर्दियों की मौसम में मेथी और सभी जो हरी वाली सबजी आती है वो अच्छी आती है तो अभी यहाँ पे में मेथी का थेपला जो है वो बना रही हूँ और दूसरे गेस के उपर दूद जो है वो गरम हो रहा है और सुबे के नास्ते में गर्म गरम थेपला बाकरी मिल जाए तो खाने में बहुत अच्छा लगता है और उसके बाद यहाँ पे सभी थेपला जो है ना वो मेंने रेडी कर दिया और सुबे के नास्ते के लिए चाई जो है वो रख दी है तो अभी यहाँ पे चाई जो है वो हो रही है और गर्मा गर्म थेपला और चाई जो है आज सुबे के नास्ते में हम लोग खाएंगे तो अभी यहाँ पर चाई भी जो है वो रेडी हो चुकी है और नास्ते में है आज चाई और थेपला और सुबह का नास्ता फिनिस करने के बाद मेरे हस्बंड जो है वो ओफिस चले गए और उसके बाद अभी ये फ्रीज के उपर का जो कवर है ना वो बहुत गंदा हो चुका है तो कितने दिन से सोच रही हूँ कि इसको दोना है क्लीन करना है तो आज तो सोचा कि पहले ये कवर को अच्छे से उसके उपर जो सामान है वो निकाल लेती हूँ और उसको दोने के लिए डाल देती हूँ तो अभी यहाँ पे फ्रीज का कवर जो है ना उसके उपर का जो सामान है ना वो मैंने निकल दिया और उसको दोने के लिए मुझे डालना है तो यहाँ पे देखो नीचे की साइड तो ऐसे फ्रीज का उपर का जो है ना कवर रखा हुआ है तो ऐसे फ्रीज क्लीन ही है तो यह जो है ना मैंने घर पे ही बनाया है और यह बहुत ही अच्छा है और पीछे की साइड जो बोरी आती है वो मैंने डाली है ताकि यह जो है एकदम अच्छे से बना हुआ है तो अभी इसको दोने के लिए में डाल देती हूँ और उसके बाद यहाँ पे सुबे के नास्ते के जो बरतन है ना वो तो मैंने क्लीन कर लिये है और कल मैंने जो चावल और उड़त की डाल बिगोने के लिए रखी थी वो अच्छे से बिग चुकी है और यहाँ पे यह जो मिक्सी जार के अंदर रिंग आती है वो तूट गई ह तो उसमें मैंने एक जुगार लगाया उसके उपर ऐसे ब्लेक वाली जो सेलोटे पाती है वो लगा दी है ताकि मिक्सी जार में अंदर की जो रिंग है वो लग जाएंगी और अभी टाइम नहीं मिल रहा है लेकिन यह जो रिंग है वो भी मुझे नहीं लानी है तो अभी तो यह जुगाड करके यह जो मुझे पीसना है वो मैंने पीस लिया है तो अभी यहाँ पे चावल और उड़त की डाल जो है वो मैंने पीस ली है और इसको मैं एक बरतन में निकाल के उसको ऐसे रख देती हूँ 8 से 10 कंटे के लिए साइट पे ताकि इसमें से जो इडली या इड़ा जो बनाऊंगी वो अच्छे से बन जाएंगे तो अभी यहाँ पे बरतन तो दो लिये है मैंने सुबह के लेकिन अभी जो मैंने चावल और उड़त की डाल पीसी है उसके बरतन हुए है तो उसको क्लिन कर लूँगी और उसके बाद यहाँ पे सुबह के जो कपड़े सब थे वो मैंने दुल लिये और उसके बाद अभी कपड़े सुखाने के लिए मैं टेरस पे आ गई हूँ और अभी टेरस पे इतना पवन चल रहा है और अभी दो तिन दिन से पवन बहुत ही ज़्यादा चल रहा है और ठंडी भी ज़्यादा लग रही है तो अभी मैं और मेरा बेटा दोनों टेरस पे आ चुके है और कपड़े जो है ना वो मैंने सुखा दिये है और कपड़े भ बोदे भी इतने हिल रहे हैं और ये पवन से मुझे तो मेरे सीर में थोड़ी देर के लिए भी ऐसे पवन लगता है ना तो सीर में दर्ध होने लगता है तो अभी यहां पे देखो इतना पवन चल रहा है बाहर और अभी ठंडी भी बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी है अभी यहां पे मुझे आज बनाना है वेज फ्राइड राइस तो उसके लिए यहां पे मैं कीचन में प्रिपरेशन करने के लिए आ देई हूँ और फ्राइड राइस अभी सर्दियों की मौसम में खाने में बहुत अच्छे रखते हैं तो उसके लिए यहां पे मैंने चावल जो है ना वो बिगो के बिगोने के लिए रख दिया है और यहाँ पे पानी बोईल होने के लिए रख दिया है तो इसमें अभी यह चावल जो है इसको बोईल होने के लिए डाल दूंगी यहाँ पर यहाँ पर चावल में ब्गय चा लिए है बोएल बने बहग fingers लिए तब तक के लिए मैं यहाँ पर फ्राइड राइस में जो सबजी मुझे कट करके डालनी है वो सबजी कॉंचे यहां पे मैंने थोड़ी सी एसे एक प्यास जो है वो कट कर ली है पत्ता गोबी जो है वो ऐसे लंबी-लंबी कट कर लेती हूँ और गाजर डालना है तो गाजर भी एसे लंबे-लंबे सेप में कट कर लेती हूँ और फूल गोबी जो है थोड़ी-पड़ी हुई है तो मैंने स और सभी सबजिया कट करने के बाद भी यहां पे लैसून और अद्रक की ऐसे पेश्ट बना लेती हूँ तो fried rice में थोड़ा lesson ज्यादा होता है तो अच्छा लगता है और हरा वाला lesson हो ना तो वो भी taste में बहुत अच्छा लगता है तो अभी मेरे पास नहीं था तो अभी lesson और अद्रक जो है ना वो मैंने पीस लिया है और अभी यहां पे rice जो है ना वो भी अच्छे से पक गए है तो उसको में एक चलनी में ऐसा निकाल दिया है तो यहां पे rice जो है ना अच्छे से बॉल हो चुके है और उसके बाद यहां पे fried rice बनाने के लिए एक कड़ाई में मैंने दो चम्मच जितना oil ले लिया है और oil में सबसे पहले मैंने जो अद्रक और lesson जो पिसके रखा है उसको मैं डाल देती हूँ और उसके बाद जो हरी मिर्च कट करके रखी है ना वो इसमें मैं डाल देती हूँ तो यहां पे इसको थोड़ी देर के लिए मैंने ऐसे सोते होने के लिए रख दिया और उसके बाद यहां पे सभी सबजिया जो है ना वो इसमें मैं डाल देती हूँ तो सबजिया मैं ऐसे प्याज पता गोबी और फूल गोबी जो कट करके रखी है वो और गाजर तो यह सभी सबजिया थोड़ी देर के लिए इसमें डालके इसको मैं सोते कर लेती हूँ और सभी सबजी ऐसे थोड़ी सी पक गई उसके बाद यहां पे मैंने ऐसे एक से डेड़ चमच इतना नमक जो है वो डाल दिया और नमक डालने के बाद अभी इसमें मैं डाल देती हूँ एक चमच जितना सोया सोस एक चमच जितना जो टॉमेटो कैचप आता है वो और एक चमच जितना रेड़ चिली सोस तो यहां पे सभी सोस को ऐसे सबजी के साथ मिक्स कर देती हूँ और उसके बाद यह चावल जो मैंने बॉयल करके रखे वो इसमें मैं डाल देती हूँ और चावल में मैंने थोड़ा सा नमक डाला था लेकिन मुझे कम लग रहा है तो अभी थोड़ा सा नमक उपर से डाल देती हूँ और इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ब्लेक पेपर पाउडर जो है वो मैं उपर से डाल रही हूँ और यहाँ पे अभी हलके हाथों से चावल को अची से मिक्स कर देती हूँ और उसके बाद थोड़ा सा हरा धन्या जो है वो मैंने डाल लिया है तो यहाँ पे टेस्टी वाले गर्मा गर्म वेज फ्राइड राइस जो है ना वो रेडी हो चुके है और यह राइस ऐसे देखे ना तो गर्मा गर्म खाने में बहुत ही टेस्टी लगते है तो अभी यहाँ पे मेरे हस्बन जो है वो खाना खाने के लिए आएगे तो मैंने मेरे बेटे को बोला कि गर्मा गर्म है तो तू पहले खाने के लिए बैठ जा और यहाँ पे मैं कर रही हूँ आज के व्लोग का एंड आज का व्लोग अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक कीजिए शैर कीजिए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजेगा तो तब तक के लिए आप सभी को बाई बाई टेक के रोल ओफ यू और थैंक्स फोर वाचिंग